हेलो फ्रेंड्स आज के टुटोरियल में हम help resources के बारे में पढ़ेंगे जब भी आप कोई नई चीज यूज करते हैं हो सकता है उसको use करते टाइम आपको कुछ problem आए इन problems को solve करने के लिए help resources होते हैं वही हम अपने आज के टुटोरियल में पढ़ेंगे Ubuntu से related कोई भी help पाने के लिए आप यहां सबसे पहले rightmost icon पर जाके click करेंगे और second option है इसका Ubuntu help इस पर click कर दीजिए आप देखेंगे यहां पर Ubuntu desktop guide आपके सामने open होके आएगी और इसमें आप देखेंगे यह पूरी guide different different categories में divided है for example अगर आप desktop, app, desktop, application or windows related कुछ query को स्वाल करना चाहते हैं तो आप इस पे click कर सकते हैं sound, videos, pictures related किसी query के लिए आप इस option पे click कर सकते हैं मालीजे मैंने option पे click किया तो आप देखेंगे sounds में अगर आपकी problem आ रही है तो आप further इस option को choose कर सकते हैं इस तरीके से आप देखेंगे sounds related, videos related, pictures related सारी जितनी भी problems possible हो सकती हैं उनसे related आपको data यहां मिल जाएगा जिससे आपकी problem solve हो सकती हैं दूसरा तरीका होता है terminal से मानलीजे आपको command use कर रहे हैं और उसको use करने में आपको यह problem आ रही है उसके options आप नहीं समझ पा रहे हैं तो इसके लिए command होती है man सबसे पहले हम यहाँ पर terminal open करेंगे by pressing alt ctrl and t यहां सबसे पहले आप man लिखेंगे space देंगे और फिर उस command का नाम देंगे जिसके बारे में आप जानना चाहते हैं for example मानलीजे मैं ls command के लिए जानना चाहती हूं ls command क्या होती है यह हम अपने आगे आने वाले tutorial में पढ़ेंगे यहां पर मैं सिफ आपको man command यूज करना सिखा रही हूं तो सबसे पहले यहां आप man लिखेंगे space देखें जो आपकी command है जिसके बारे में आप query करना चाहा रहे है वो लिखेंगे and then press enter यहां आप देखेंगे सबसे पहले उपर command का नाम आ रहा है ls यह बता रहा है list directory content आपकी directory के अंदर जो content है ls command उन्हें list कर देती है इसके बहुत सारे options होते हैं आप देखेंगे यहां पर दो options small a and capital a दे रखा है इसकी आगे के option के लिए आपको next page पर जाना होगा next page पर जाने के लिए आपको space bar key press करनी होगी अगर मैंने space bar key press की तो आप देखेंगे आगे के option आ गए एक बड़ाओ प्रेस करने पर और आगे के option आ गए अगर आप पीछे जाना चाहते हैं आप इससे पहले के page पर जाना चाहते हैं तो आप B key को press करेंगे अगर मैंने वी प्रेस किया previous page पर आ गए इसके बाद आप देखेंगे यहां पर हम starting page पर आ गए इस तरीके से जब आप command के बारे में पूरी तरीके से पढ़ लें आपके requirement fulfill हो जाए तो आपको यहां से quit करना होगा quit के लिए आपको Q press करना होगा और आप देखींगे Q press करते ही जो पुरा manual खुलके आया था LS के लिए वो close हो गया है इस तरीके से Ubuntu के GUI related या video network इन सबसे related problem को solve करने के लिए आप यहां Ubuntu की desktop guide को prefer कर सकते हैं और Linux related किसी भी command में help की जरूरत पड़े तो आप यहां पे man command को use कर सकते हैं सबसे पहले आपको man लिखना होगा और इस page देके अपनी उस command का नाम लिखना होगा जिसके बारे में आप जानना चाहते हैं जहींत नहीं thank you